हारदिक पांडिया की कप्तानी में मुंबई इंडियन्स की तरब से नहीं खेलना चाहते सूरकुमार यादव जस्परिद बुम्रा अगर सच में ऐसा हुआ तो क्या होगा आकिर इस बगावत की वज़ा क्या है रोई शर्मा को कप्तानी से हटाए जाने के बाद से या दोनों हैं बेहत नाराज ले सकते हैं बड़ा फैसला सोचिये क्या होगा अगर रोई शर्मा के साथ सूरकुमार यादव जस्परिद बुम्रा भी छोड़ते हैं मुंबई इंडियन्स के साथ भूचाल आजाएगा मुंबई इंडियन्स का दाँ उन्हीं पर उल्टा पड़ गया है जबसे मुंबई इंडियन्स ने हार्दिक पांडिया को अपने टीम का कप्तान बनाने का एलान किया है तभी से टीम के अंदर बगावा शुरू हो गई है फ्रेंचाईजी के इस फैसले से कई खिलाड़ी बेहत नाराज है वे हार्दिक पांडिया की कप्तानी में मुंबई इंडियन्स के साथ नहीं खेलना चाते हैं एक वक्त के लिए जरा सोच कर देखिए अगर रोही शर्मा के साथ सूर कुमार यादा और जस्परीद बुम्रा भी मुंबई इंडियन्स के साथ छोड़ देते हैं तो फिर क्या होगा मुंबई इंडियन्स पूरी तरस से खत्म हो जाएगी जस्पृत बुम्रा सुर्या और रोई शर्मा के अलावा मुंबई इंडियन्स में आखिर है ही कौन ये तीनों खिलाडी ही मुंबई इंडियन्स की जान है मुंबई इंडियन्स को अपने फैसले पर विचार करना पड़ेगा IPL 2024 में अभी तीन महिने का वक्त है कहीं ऐसा नो हो कि ये बगावत मुंबई इंडियन्स के लिए भाड़ी पर जाए टीम में अगर सईयम नहीं बना रहेगा तो टीम कभी अच्छा पदसन नहीं कर पाएगी आखिर मुंबई इंडियन्स के अंदर ये बगावत क्यों शुरू हुई है चलिए बताते है जस्परीद बुमराव सुरू कुमरियादो साइद मुंबई इंडियन्स के खिलाड़ी मैनेजमेंट को इमेल और पत्र भेज रहे है कि वे हार्दिक पांडिया के नेतियुत में नहीं खेलना चाते है रोई शर्मा ही उनके कप्तान रहेंगे रोई शर्मा को कप्तानी से हटाई जाने के बाद सुरू कुमरियादो ने टूटे दिल की इमोजी एक शपर शेयर की थी जबकि उससे कुछ दिन पहले जस्परीद बुमरा ने भी कुछ ऐसा ही लिखा था IPL 2024 के लिए हुए आक्षन से कुछ दिन पहले ही मुंबई इंडियन्स ने रोई शर्मा की जगह हार्दिक पांडिया को फ्रेंजाई जी के नया कप्तान बनाया इसके बाद से मुंबई इंडियन्स खेमे के 20 दरार की अफ़वा और खबरे लगातार सामने आ रही है सोचल मीडिया पर M.I. और रोई शर्मा के पशंशकों की नाराजगी के बाद सोचल मीडिया पर अफ़वा फैल गई कि धाकड खिलाडी सुर्कुमार यादो और जस्पिरिद भुम्रा ने M.I. प्रबंदन और मालिकों को इमेल और पत्र भेजे है कि वो हार्दिक पांडिया की कप्तानी में नहीं खेलना चाते हैं अगर ये सच है तो मुंबई इंडियन्स के लिए मुश्किल खड़े होने वाली है जल्दी मुंबई इंडियन्स को इस फैसले को बदलना पड़ेगा या तो सुर्कुमार यादो जस्परित भुम्रा को मनाया जाए या फिर हार्दिक पांडिया को कप्तानी से हटाया जाए इसके अलावा मुंबई इंडियन्स के पास दूसरा कोई और विकल्प नहीं बसता है जरा सोच कर देखिए अगर रोई सर्मा के साथ सुर्कुमार यादो और जस्परित भुम्रा किसी और टीम के साथ चले जाते हैं तो मुंबई इंडियन्स का क्या होगा मुंबई इंडियन्स पूरी तरह से खत्म हो जाएगी बरबाद हो जाएगी अब इना फॉर्म में कितनी सचाई है ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन फिलाल ट्रेट विंडो का सिस्टम खुल चुका है कोई भी खिलाडी दूसरी टीम से संपर्क नहीं कर सकता है अगर टीम अदला बदली पर सहमत हो जाती है तो एक टीम का खिलाडी दूसरी टीम में जा सकता है ऐसे में हमें नहीं लगता कि मुंबर इंडियंस अपने तीनों खिलाडियों को किसी और फ्रेंचाईजी के पास जाने देगी आईपिल में अभी तीन महिने का वक्त बचा है ऐसे में देखना बड़ा दिल्चस्प होगा कि मुंबर इंडियंस अपने टीम में सयम बना पाती है या नहीं